नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel Examveer में। मैं आपका दोस्त राहुल कुमार आपका इस चैनल पर तहे दिल से स्वागत करता हूं। तो गाइस, आपकी KVS PRT की तैयारी बहुत अच्छी चल रही होगी और मैं आशा करता हूं कि आप दिन प्रतिदिन अपनी तैयारी में सुधार कर रहे होंगे बच्चे। ठीक है भाई, तो आज देखो हमारा जो वीडियो रहने वाला, मोटिवेशन वीडियो रहने वाला है उन सभी एस्पिरेंट के लिए जो KVS, TGT, PGT और PRT और प्रिंसिपल वगैरह सभी का एग्जाम देने वाले हैं। और टीचिंग एग्जाम के अलावा जेएसए के लिए भी अगर आप आपने फार्म भर रखा है तो आपका आप उसका भी एग्जाम देंगे। तो आज का जो वीडियो रहने वाला है वो मोस्टली सिर्फ मोटिवेशन वीडियो रहने वाला है कि आपको किस तरीके से किस तरीके से अपनी तैयारी को बेहतर बनाना है। ठीक है भाई, और टाइम कम है आपके पास में, आपके पास में बच्चों टाइम कम है, बहुत कम समय है, क्योंकि एग्जाम जो है वो संभावित है पूरा पूरा फरवरी के अंदर, क्योंकि KVS पहले भी 2018 में जब KVS आया था तो उस टाइम भी KVS ने बहुत कम समय दिया था। और KVS एक ऐसा संगठन है जो कि सबसे कम टाइम देता है अपनी वैकेंसी को पूरा करने में। पिछली बार भी दिसंबर के अंदर, अगर दिसंबर के अंदर एग्जाम हुआ था बच्चों, 22 दिसंबर को, 23 दिसंबर को एग्जाम हुआ था, जिसमें फार्म निकले थे आपके सितंबर के अंदर। सितंबर के अंदर मेरे हिसाब से मुझे पूरा पूरा ध्यान है, सितंबर के अंदर फार्म निकले थे, मात्र दो से ढाई महीने के अंदर अंदर आपका एग्जाम हो गया था। इस बार भी यही होने वाला है। ठीक है भाई, तो मैं आज बात करता हूं कि level of level of PRT exam, कि पीआरटी एग्जाम का लेवल क्या होता है, कहां कहां से प्रश्न पूछे जाते हैं, कि आपको गहराई से पढ़ना है या नहीं पढ़ना है। अगर आपने कोर्स, किसी का कोर्स बाई कर रखा है, ठीक है भाई, तो आपको कितना पढ़ना है, कहीं ऐसा ना हो कि आपका जो सिलेबस है वो समय पर पूरा हो पाएगा या नहीं हो पाएगा। इन सारे के सारे बिंदुओं की मैं आज चर्चा करूंगा। तो अगर अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और पास वाली बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए। और अगर मेरी वीडियो बच्चों पसंद आती है तो वीडियो को लाइक जरूर करना है। ठीक भाई, देखो level of PRT exam, level of PRT exam, level of PRT exam. अगर हम पीआरटी एग्जाम की लेवल की बात करते हैं, level level of PRT exam, मैं इसमें पीआरटी एग्जाम की लेवल की बात करूंगा, उसके बाद में टीजीटी के एग्जाम की लेवल की बात करूंगा। अब देखो, आप सोच रहे होंगे कि मैं क्यों बताया, क्योंकि मैं खुद KVS में पीआरटी टीजीटी दोनों का एग्जाम क्वालिफाई हूं और मैं एक KVS का एम्प्लॉय भी रह चुका हूं और करंट में मैं सहायक अध्यापक हूं अपने ही डिस्ट्रिक्ट में। ठीक है भाई, इसलिए मैं आपको बताऊंगा कि आपको पीआरटी का एग्जाम कैसे पहले ही बार में क्रैक करना है, क्योंकि KVS हर साल तो आता नहीं है। 2018 में आया था और अब आपको 2022 के अंत में मिला है, चार साल बाद वैकेंसी मिली है आपको देखने के लिए। तो बिल्कुल भी किसी भी बच्चों को चूकना नहीं है, ऐसा समझना हमारे पास में गोल्डन अपॉर्चुनिटी है।
2018 में मैंने बीएड किया था और बीएड करने के एक या दो महीने बाद मुझे वैकेंसी मिल गई थी। मुझे अपने स्टेट की वैकेंसी भी मिली थी और ये भी मिली थी और दोनों के दोनों में मैंने पहली बार में बहुत अच्छे नंबरों से सिलेक्शन पाया था। KVS PRT के अंदर भी मैंने एग्जाम क्वालिफाई किया था, टीजीटी का एग्जाम भी मैंने क्वालिफाई किया था। ठीक है भाई, अब देखो मैं लेवल की बात करता हूं तो लेवल सबसे पहले 180 नंबर का एग्जाम, 180 नंबर का एग्जाम है भाई। 180 नंबर के एग्जाम में क्या क्या है, अगर देखो बच्चों 180 के नंबर एग्जाम में हिंदी है, इंग्लिश है, इंग्लिश है, हिंदी है, हिंदी इंग्लिश ये दोनों चीजें हैं। ठीक है भाई, अब इसके बाद में अगर यहाँ बात करी जाए तो ये पहले वाले सेक्शन में 10 नंबर की आएगी, हिंदी आएगी और 10 नंबर की आएगी इंग्लिश। पहले वाले सेक्शन में 10 नंबर की आएगी। अगर सब्जेक्ट कंसर्न की बात करता हूं मैं, सब्जेक्ट कंसर्न की, तो सब्जेक्ट कंसर्न में ये चीज 20-20 नंबर की आएगी, 20 नंबर की हिंदी आएगी, 20 नंबर की इंग्लिश आएगी। अगर दोनों को मिला के बात की जाए तो 30-30 नंबर की है। देखो 30 नंबर इंग्लिश के और 30 नंबर हिंदी के, ये दोनों फैक्टर ऐसे हैं जो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल अदा करेंगे आपके सिलेक्शन में। इसे बिल्कुल भी हमें छोड़ना नहीं है। कुछ बच्चे सोचेंगे यार इंग्लिश तो मेरी वीक है, क्या मैं इंग्लिश को छोड़ दूं? बिल्कुल छोड़ सकते हो मेरे भाई, छोड़ोगे तो आप बताइए किस प्रकार बन जाओगे, किस प्रकार आप एग्जाम क्रैक कर दोगे, क्योंकि 30 नंबर कोई आसान काम नहीं होता है, 30 नंबर छोड़ना। तो इंग्लिश तो आपको पढ़नी पड़ेगी। अब किस लेवल की इंग्लिश पढ़नी है ये देखो, हम जो प्रीवियस ईयर है उसके पेपर को देखकर हम डिसाइड कर सकते हैं कि आपको किस लेवल की इंग्लिश पढ़नी है। लेकिन मैं बता देता हूं इसमें, अगर हिंदी की मैं बात करता हूं, हिंदी की, तो बच्चों हिंदी का पहले तो आप जाइए साइट पर जाइए और प्रत्येक टॉपिक को देखिए। अगर आपने सिलेबस किसी का कोर्स सेल कर रखा है, बाई कर रखा है, तो आप उसमें देखिए कि उसने कितना पढ़ाया हुआ है, ज़्यादा डेप्थ में तो नहीं पढ़ा रहा है। कोई भी यूट्यूबर्स अगर ज़्यादा डेप्थ में पढ़ाता है और लगता है कि आपको सिलेबस पढ़ने में कम से कम 5 या 6 महीने लग रहे हैं, तो आप उस सिलेबस से थोड़ी सी साइड कीजिए, क्योंकि आपको सिलेबस जो है ना कम समय में पूरा करना है, कम समय में पूरा करना है, तो आप मोस्टली मोस्टली चैप्टर पढ़ लीजिए, जितने भी चैप्टर पूछे जाएंगे। जैसे बर्तनी पूछी जाती है इसमें, बर्तनी में बच्चों बर्तनी पूछी जाती है, बहुवचन पूछा जाता है, ठीक है, संज्ञा सर्वनाम सारी की सारी चीजें, पर्यायवाची अनेक शब्दों के लिए एक शब्द, सारी की सारी चीजें, एक पैराग्राफ, ये सारी की सारी चीजें आप पढ़ सकते हैं। ठीक है भाई, शुद्ध अशुद्ध जितनी भी चीजें दी हुई हैं, जितने भी चैप्टर दिए हुए हैं, उन्हें आप एक दो बार रिवाइज कर लीजिए, आसानी से आपका काम हो जाएगा। अब इंग्लिश की बात करते हैं। देखो बच्चों इंग्लिश में, इंग्लिश में भी इसी तरीके से पैराग्राफ भी पूछा जा सकता है। एक आपको इंग्लिश की थोड़ी बहुत हैबिट होनी चाहिए, प्रश्न उत्तर छांटने आने चाहिए। इसके बाद में जितने भी पार्ट्स ऑफ स्पीच है, parts of speech, noun, pronoun, adjective, adverb, ये चीज़ें पता होनी चाहिए। आपको एक्टिव से पैसिव वॉइस बनाना आना चाहिए और पैसिव से एक्टिव वॉइस, आपको नरेशन आना चाहिए। ये चीज़ अगर आपसे आती है, टेंस आपका पढ़ा होना चाहिए। ये मोस्ट मोस्ट चीज़ें अगर आपसे आती हैं, ज़्यादा डीपली पढ़ने की जरूरत नहीं है, थोड़ा थोड़ा आपसे आता होना चाहिए। क्योंकि अगर हम KVS के पेपर के लेवल की बात करते हैं तो KVS का जो पेपर का लेवल है वो ज़्यादा टफ नहीं आता है, लेकिन सिलेबस में चीज़ें बहुत सारी हैं, इसलिए हमें कोई सा भी टॉपिक छोड़ना नहीं है। अब देखो मैथ की बात करता हूँ, ये बीस, ये तीस तीस नंबर की है भाई। देखो ये हो गया 30 नंबर का और बच्चों ये हो गया 30 नंबर का पेपर है 180 नंबर का। अब इसके बाद में देखो पैडागोजी की अगर मैं बात करता हूँ, पैडागोजी की, पैडागोजी भाई पैडागोजी की अगर हम बात करते हैं तो पैडागोजी इस बार साठ नंबर की है, पैडागोजी इस बार साठ नंबर की है। देखो ये बिल्कुल भी ऐसी चीज नहीं है जिसे हम स्किप कर सकते हैं, या हम इसमें अगर थोड़े से भी वीक रह गए तो हमारा जो सिलेक्शन है बिल्कुल चूक जाएंगे हम। पैडागोजी इंपोर्टेंट रोल अदा करेगी आपके सिलेक्शन के लिए, क्योंकि साठ नंबर कोई आसान काम नहीं होता है। हिंदी और इंग्लिश आगे दोनों मिलाकर साठ नंबर की है और पैडागोजी अकेली साठ नंबर की है। अब देखो पैडागोजी के अंदर भी आपको क्या पढ़ना है, पैडागोजी का सिलेबस जो है बहुत ज़्यादा है, पैडागोजी का सिलेबस गाइस बहुत ज़्यादा है, तो आपको चैप्टर वाइज यूनिट उठानी है कि जैसा मान लिया भाई समावेशी विकास है, आईसीटी है, जितने भी चरण है, जितने भी आपके टॉपिक दे रखे हैं, आप उस टॉपिक के उस टॉपिक के बारे में बिल्कुल आसानी से और अच्छी तरीके से पढ़ लीजिए। और मैं तो ये सजेस्ट करता हूँ कि आप अगर हो सके तो एक कोर्स ही ले लेना। अगर कोर्स में आपको लगे ज़्यादा बहुत ज़्यादा पढ़ाया हुआ, बहुत ज़्यादा पढ़ाया हुआ, तो आप सिर्फ यूनिट वाइज सिलेबस अपने साथ रखना, बिना सिलेबस के तैयारी मत करना। सिलेबस साथ रखोगे तो भटकने से बचोगे, भटकने से बचोगे। अगर आप भटक गए तो मेरे भाई, अगर इंसान भटक जाता है तो उसे सिलेक्शन लेने में बहुत परेशानी आती है। भटकना नहीं है, सिलेबस आपको साथ रखना है कि पैडागोजी में कौन कौन सी यूनिट है, नोट्स बनाते रहना है। नोट्स बनाओगे, अगर आपको लगता है नोट्स नहीं बना पाऊंगा, टाइम कम है, तो आप क्या करेंगे, फोटो स्टेट निकलवा लो नोट्स की, नोट्स की फोटो स्टेट निकालो और उन्हें एक बार की बजाय दो से तीन बार रिवाइज कर लो। एक बार रिवाइज ना करके दो से तीन बार रिवाइज कर लो, आपका सौ परसेंट यहाँ से काम हो जाएगा। साठ नंबर ये हो गया, साठ नंबर ये हो गया, बताओ कितना हो गया, एक सौ बीस नंबर। एक सौ बीस नंबर का पोर्शन हम कवर कर चुके हैं। अब इसके बाद में हम आते हैं भाई, इसके बाद में हम आते हैं मैथ पे। देखो बच्चों मैथ पे आते हैं हम, मैथ पे। अब मैथ आएगा बीस नंबर का, और देखो इसके बाद आते हैं ईवीएस। ईवीएस देखो, ईवीएस की अगर मैं बात करता हूँ तो ईवीएस और मैथ के लिए आपको क्या करना है, ईवीएस के लिए आपको पहली बात तो यूनिट देख सकते हैं कि कौन कौन सी यूनिट दी हुई है, आपको वो यूनिट पढ़ लेनी है। अदरवाइज आप घटना चक्र की किताब पढ़ लीजिए, घटना चक्र से बिल्कुल आपका बिल्कुल सारे के सारे क्वेश्चन ईवीएस के यहाँ से हो जाएंगे, एक भी प्रश्न बाहर नहीं जाएगा। घटना चक्र अगर आप ले लेते हैं, टेट और ctet वाली घटना चक्र लेनी है, यूपीएससी वाली घटना चक्र बिल्कुल नहीं लेनी है, क्योंकि यूपीएससी के अंदर अलग लेवल के प्रश्न पूछे जाते हैं और यहाँ टेट, ctet और kvs के एग्जाम की बात करी जाती है तो इनके जो प्रश्नों का लेवल होता है वो ज़्यादा टफ और हार्ड नहीं होता है। ठीक है भाई, क्योंकि ईवीएस के अंदर मेरे भी बीस में से सत्रह से अठारह प्रश्न बिल्कुल ठीक थे, एक दो प्रश्न तो गलत हो ही जाता है, लेकिन अगर आप अच्छी मेहनत कर लोगे तो वो भी आपका प्रश्न गलत नहीं होएगा। अब देखो मैथ की बात करते हैं भाई, मैथ में मैथ में बीस क्वेश्चन आएंगे और यहाँ अर्थ मैथ ज़्यादा आता है, अर्थ मैथ, अर्थ मैथ नहीं सॉरी एडवांस मैथ ज़्यादा आता है, यहाँ एडवांस मैथ जाता है ज़्यादा आता है अर्थ मैथ के मुकाबले। तो हमारे इस चैनल पर डेली बेस आपको एडवांस मैथ, अर्थ मैथ पढ़ाया जाता है। बाकी देखो इंग्लिश और हिंदी ये भी क्लासें आपकी पढ़ाई जाती हैं। इंग्लिश और हिंदी तीस तीस साठ नंबर का, साठ नंबर का पोर्शन और बीस नंबर का पोर्शन कितना हो गया भाई, अस्सी नंबर का पोर्शन, अस्सी नंबर का पोर्शन और ईवीएस का पोर्शन, सौ नंबर का पोर्शन तो हम आपको डेली बेस अपने इस चैनल के माध्यम से आपको बिल्कुल निःशुल्क प्रोवाइड करते हैं। इसलिए गाइस अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। ठीक है भाई, मैथ आ गया भाई बीस नंबर का। अब देखो मैथ मैं डेली वेज अब आने वाले समय में एक दो दिन के अंदर अंदर चैप्टर वाइज क्लासेस स्टार्ट करूंगा, जिसमें आपको मैथ मैथ पढ़ाऊंगा, अर्थ मैथ भी पढ़ाऊंगा और एडवांस मैथ भी पढ़ाऊंगा। और मैं गारंटी के साथ में दावा करता हूं एक भी प्रश्न, एक भी प्रश्न किसी भी बच्चे का गलत नहीं हो पाएगा, ठीक है। और ईवीएस के लिए हम अलग से कुछ क्लासें प्रोवाइड करेंगे आपको, ईवीएस भी आपका उस वहां से कवर हो जाएगा। इंग्लिश की क्लासें चल रही है, हिंदी की क्लासें भी चैप्टर वाइज स्टार्ट होने वाली है और इंग्लिश की जो क्लासें हैं वो भी चैप्टर वाइज स्टार्ट होंगी। देखो भाई बीस बीस ये चालीस हो गया। अब चालीस की बात करिए, साठ ये हो गया, सौ हो गया भाई, सौ की और सौ की और साठ की बात करता हूँ तो कितना हो गया, एक सौ साठ। बीस नंबर और बचे हैं भाई। बीस नंबर में क्या है देखो, अगर हम रीजनिंग की बात करते हैं बच्चों, रीजनिंग की रीजनिंग की बात करते हैं एंड कंप्यूटर की बात करते हैं, तो ये चीज़ है दस नंबर की, रीजनिंग एंड कंप्यूटर दस नंबर की। अगर आप चाहें तो कंप्यूटर को स्किप करना तो बिल्कुल स्किप कर सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, क्योंकि कंप्यूटर पाँच नंबर का है। अगर आप यूनिट पढ़ोगे, यूनिट पढ़ोगे तो आपको टाइम लग जाएगा, क्योंकि कंप्यूटर तैयार करने करने में आपके कम से कम चार से पाँच दिन वेस्ट हो सकते हैं, यहाँ वेस्ट हो सकते हैं। अगर आप सोचते हैं कि यार मैं कंप्यूटर को स्किप कर दूं, बिल्कुल स्किप कर सकते हो। यहाँ पाँच नंबर जो है ना बाकी पोर्शन के मुकाबले एक नेग्लिजिबल वैल्यू है, इस चीज़ को आप स्किप कर सकते हैं, क्योंकि मैंने खुद कंप्यूटर स्किप किया था, मुझसे थोड़ा बहुत आता था, पिछली बार तो दस नंबर के कंप्यूटर आया था, उसमें फिर भी मेरे सात से आठ परसेंट आसानी से हो जाते हैं, ठीक भाई। अब रीजनिंग की बात करते हैं भाई, रीजनिंग तो पढ़ने की आपको जरूरत है ही नहीं, क्योंकि ऑलरेडी आप इतना यहाँ तक इस लेवल तक पहुंचे हो कि आपने टेट का एग्जाम पास किया है, ctet का एग्जाम पास किया है, और आपने कई सारे एग्जाम दे रखे होंगे जो कि आप पास करके आए होंगे। तो रीजनिंग इतनी हल्की फुल्की रीजनिंग तो आपसे आती होगी। हमें रीजनिंग बिल्कुल नहीं पढ़नी है कि यार हम रीजनिंग आधे घंटे रीजनिंग दें, पंद्रह मिनट रीजनिंग दें, बिल्कुल मत दो। ये दो चीजें ऐसे हैं, इन्हें बिल्कुल भी टाइम नहीं देना है। मैं गारंटी के साथ में दावा करता हूँ छह से सात क्वेश्चन तो आपके ईजिली आसानी से हो जाएंगे, छह से सात क्वेश्चन आसानी से हो जाएंगे। अब देखो तीसरी बात क्या आती है भाई, देखो दस नंबर की जो है वो है जीके। दस नंबर की क्या बच्चे, जीके और करंट अफेयर, जीके और करंट अफेयर ये दस नंबर की है। अगर कोई बच्चा मुझसे कहेगा भाई इस क्या इसे पढ़े नहीं पढ़े, इसे भी बिल्कुल पढ़ने की जरूरत नहीं है, बिल्कुल भी पढ़ने की जरूरत नहीं है, क्योंकि आपको यही पता नहीं लगेगा कि हमें पढ़ना क्या है, हमें पढ़ना क्या है। तो जितने भी कोर्स वाले बच्चे हैं, जिन लोगों ने भी कोर्स खरीद रखा है, मैं उन्हें बताता हूं पढ़ने का तरीका क्या है। आपको उसमें कभी भी करंट अफेयर और जीके नहीं पढ़नी है, because the syllabus of current affair and GK is large, बहुत ज्यादा सिलेबस है अन्य के मुकाबले। आप ये डिसाइड नहीं कर पाएंगे कि हमें क्या पढ़ना है क्या नहीं छोड़ना है। तो सीधी सी बात है मेरे भाई मेरे दोस्त, बिल्कुल मत पढ़ो, छोड़ दो, बिल्कुल छोड़ दोगे कोई दिक्कत नहीं आएगी आपकी तैयारी को, आपके सिलेक्शन को ये चीज कभी भी प्रभावित नहीं करेगी। और मैंने बोला है आपको रीजनिंग और रीजनिंग और कंप्यूटर आपको पढ़ने की जरूरत नहीं है, निगेटिव मार्किंग होती नहीं है kvs के अंदर। अगर आप थोड़ा बहुत हल्का फुल्का तुक्का भी लगाओगे ना तो पचास परसेंट तो आपका बिल्कुल ठीक हो ही जाएगा। भाई जीके के अंदर कोई भी हमारा ऐसा एस्पिरेंट्स जीके के अंदर इतना कमजोर नहीं होगा जिससे वो दस में से चार पांच परसेंट नहीं कर पाए। अगर आपने मेहनत भी की तो हद से आपके दो या तीन परसेंट बढ़ेंगे। तो क्यों मेहनत करें हम, क्योंकि हमें स्कोर अच्छा करना है। स्कोर अच्छा करने के लिए हमें स्कोरिंग चीजें पढ़नी पड़ेंगी।
अगर आप स्कोरिंग चीज़ें पढ़ोगे तो ही जाकर आप अपना सिलेक्शन बनाओगे। मैंने पिछली बार KVS TGT के अंदर 118 नंबर प्राप्त किए थे 2018 वाली वैकेंसी के अंदर। 150 में से 118 नंबर लाना आसान काम नहीं है। मुझे पता था कि कहाँ कहाँ मैं स्कोर बना सकता हूँ। रीजनिंग 40 नंबर की थी उस टाइम, तो मैंने रीजनिंग को अच्छी तरीके से मैं जानता था, तो मेरे रीजनिंग के अंदर 38 से उनतालीस नंबर थे। मैंने उन चीज़ों पर फोकस किया था जो चीज़ें हमें स्कोर दिलाएंगी, क्योंकि स्कोर से क्या होगा भाई, रैंक बनेगी, और रैंक से क्या होगा बच्चों, अगर हमारा इंटरव्यू एक एवरेज भी होता है तो भी हम फाइनल सिलेक्शन में बाहर नहीं होंगे। और उसके बाद में हमें हमारी जो पोस्टिंग डिसाइड होगी वो प्योरली आपके मार्क्स, आपके नंबरों पर डिसाइड होगी। ठीक है भाई, तो मैंने आपको बताया हिंदी को और इंग्लिश को बिल्कुल घोल के पी जाना है, सिर्फ उतनी ही चीज़ें पढ़नी है जितनी एग्जाम के अंदर और सिलेबस के अंदर दी हुई है। फालतू चीज़ें पढ़ने से आपका भला होने वाला बिल्कुल भी नहीं है। ठीक, तो हिंदी और इंग्लिश अगर आप कर लेते हैं तो कितने नंबर का हो जाता है अभी, ये साठ नंबर का पोर्शन आपका हो जाता है। और अगर मैं पैडागोजी की बात करता हूँ, पैडागोजी आप चाहे हिमांशी मैम की पढ़ लीजिए, ठीक है भाई, आप जिसकी चाहे प्रतीक मलिक की पढ़ लीजिए या फिर सचिन अकेडमी की पढ़ लीजिए, अध्ययन मंत्रा किसी की भी पढ़ लीजिए, लेकिन आप एक बार डिसाइड कीजिए कि इन लोगों ने ज़्यादा तो नहीं पढ़ाया हुआ है, जितना पूछा गया है उसी के अकॉर्डिंग पढ़ाया हुआ है, उससे ज़्यादा अगर ये लोग पढ़ाते हैं तो आपको सिर्फ सिलेबस सामने रखना है बच्चों। किसी भी बच्चे को, किसी भी, चाहे वो टीजीटी का एस्पिरेंट हो, KVS का, पीआरटी का एस्पिरेंट हो, विदाउट सिलेबस आपको तैयारी नहीं करनी है, क्योंकि अगर आप विदाउट सिलेबस तैयारी करने लगे तो आप भटक जाएंगे। और जहां आप भटके मेरे भाई, जहां आप भटके समझ लीजिए आपके जो नंबर हैं वो उतने अच्छे नहीं आ पाएंगे जितनी आप आशा करते हैं। ठीक है, तो हिंदी और इंग्लिश के लिए मैं आपको बताता हूँ, सजेशन करता हूँ, पार्ट्स ऑफ स्पीच थोड़ी बहुत हल्की फुल्की बुक है, बुक है पढ़ने के ज़्यादा चक्कर में मत पढ़ना, क्योंकि इंग्लिश का जो बुक है होता है बहुत टफ होता है, और इतना अगर आप बुक है पढ़ने लगोगे तो एक या दो ही प्रश्न आते हैं, छूट भी जाएंगे तो कोई दिक्कत नहीं है। पार्ट्स ऑफ स्पीच कर लो, नरेशन कर लो, एक्टिव वॉइस पैसिव वॉइस कर लो, और पैराग्राफ कम से कम आप जो है नहीं दस पंद्रह दिन इंग्लिश का अखबार पढ़ने की आदत डाल लेना। अगर आप इंग्लिश का अखबार पढ़ना नहीं आता है तो आप कोई भी एक छोटी मोटी आठवीं की दसवीं की कम से कम दस पाँच दिन किताब पढ़ लेना, उसका पैराग्राफ पढ़ लेना, उससे क्या होगा थोड़ी सी हैबिट बन जाएगी। इंग्लिश के अंदर आप पैराग्राफ के उत्तर आसानी से छांट सकते हैं। बिल्कुल ऐसे ही जाओगे डायरेक्ट बिना प्रैक्टिस के जाओगे तो आपको काला अक्षर भैंस बराबर लगेगा। ठीक है भाई, ये बात मैं उन बच्चों के लिए कह रहा हूँ जो जो कि टेट के अंदर और ctet के अंदर इंग्लिश की इंग्लिश की बजाय संस्कृत लेते हैं, इंग्लिश की बजाय संस्कृत लेते हैं। अगर वो पहली बार इंग्लिश पढ़ेंगे तो उनके लिए काला अक्षर भैंस बराबर लगेगा। लेकिन अगर आप थोड़ी बहुत प्रैक्टिस डालोगे तो तीस नंबर की अगर इंग्लिश है तो उसमें से आप सत्रह से अठारह या बीस तक पहुंच सकते हैं, क्योंकि यहाँ निगेटिव मार्किंग तो है नहीं। साठ नंबर का पोर्शन ये हो गया। अब देखो सब्जेक्ट स्पेसिफिक में क्या आता है, अगर कुछ बच्चों को शिकायत है तो यहाँ देखो सब्जेक्ट स्पेसिफिक में बीस नंबर की हिंदी आती है, बीस नंबर की इंग्लिश आती है, चालीस नंबर की हो गई भाई, बीस नंबर की बच्चा ईवीएस आती है और बीस नंबर का मैथ आता है, अस्सी नंबर का ये आता है सब्जेक्ट स्पेसिफिक। बाकी पैडागोजी मैंने आपको बताई दी है।
सिर्फ उतनी ही चीज़ पढ़नी है जितनी पूछी जाए, एक्स्ट्रा चीज़ पढ़ोगे तो फंसोगे, ठीक है भाई। देखो मैंने अपना अनुभव शेयर किया आपको, क्योंकि मैंने खुद KVS 2018 में PRT, TGT दोनों के दोनों एग्जाम क्वालिफाई किए थे। हालांकि मैं PGT नहीं था, मेरे अंदर इतना मोटिवेशन था कि मैं PGT का एग्जाम भी क्रॉस कर देता अगर मैं PG होता तो, ठीक है भाई। और देखो TGT के अंदर मेरा स्कोर था 118 नंबर, 118 नंबर था। PRT का पेपर मेरा इतना अच्छा नहीं गया था, मेरा इंटरव्यू भी अच्छा नहीं था, इसलिए मुझे साउथ रीजन मिला था। पीजीटी PRT का स्कोर बताने लायक मेरा स्कोर था नहीं, ठीक है भाई, इसलिए शायद मैं आपको बताऊंगा तो थोड़ा सा आप डिमोटिवेट हो जाओगे, यार आपने इतना अच्छा, इतना कम स्कोर किया था। लेकिन कोई दिक्कत नहीं है, मुझे, मुझे इतना अच्छा, इतना बेकार स्कोर भी नहीं मिला था, मुझे इतना स्कोर मिला कि मेरा, मेरा फाइनल सिलेक्शन भी हुआ और मुझे स्कूल भी मिला। मेरा इंटरव्यू खराब होने के बाद भी मुझे स्कूल मिला। वैकेंसी घटी तिरपन सौ से तीन हज़ार हुई, उसके बाद भी मुझे ज्वाइनिंग मिली। तो ठीक है, आज की जो वीडियो है हमारी मोटिवेशन वीडियो है, किसी भी बच्चे को भटकना नहीं है, सिर्फ पॉइंट टू पॉइंट तैयारी करनी है। और अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को मेरे भाई लाइक करे बिना नहीं जाना है, और कमेंट बॉक्स में अगर आप चाहें तो हमसे कोई भी क्यूरी पूछ सकते हैं, ठीक है, कोई भी क्यूरी आप हमसे पूछ सकते हैं, हम पूरी पूरी कोशिश करेंगे आपकी बात का जवाब देने का। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, आज के लिए इतना ही काफी है। जय हिंद, जय भारत।